मुश्किलों के आगे हार मानने वालों को कभी सफलता नहीं मिलती। जो इनसान विशम परिस्थितियों का डटकर मुकाबला करते हैं वही जिन्दगी में सफल होते हैं और उनमें से कई तो इतिहास रच देते हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति थे लुई ब्रेल जिन्होंने लिपी और उसके जनक लुई ब्रेल के बारे में। लुई ब्रेल का जन्म फ्रांस की राजधानी पेरिस से 40 किलोमीटर दूर कूपरे नामक गाव में 4 जनवरी 18109 में हुआ था। लुई की माता मोनिक ब्रेल एक घरेलू महिला थी और पिता सायमन ब्रेल घोहों की जीन ब मड़ा काटने का प्रयास किया लेकिन चाकु आख में जा लगा और लुई की एक आख हमेशा के लिए द्रिश्टिहीन हो गई। उस आख में हुए संक्रमन की वजह से कुछ दिनों बाद उन्हें दूसरी आख से भी दिखना बंद हो गया और वे पूरी तरह द्रिश्टिह लुई के जीवन साथ वर्ष ऐसे ही गुज्रे। लुई के साथ अच्छा यह हुआ कि नौ साल की उम्र में एक नेक महिला उनका दाखिला पेरिस्थित रोयल इंस्टिटूट फर द ब्लाइंड स्कूल में करवा दिया। उस स्कूल में वेलिंटीन हो द्वारा बनाए गई लिपी से पढ़ाई होती थी पर यह लिपी अधूरी थी। लुई ने यहां इतिहास भूगोल और गनित में प्रावीन्य प्राप्त किया। इसी स्कूल में एक बार फ्रांस की सेना के एक अधिकारी कैप्टन चार्ल्स बार्बिय एक प्रशिक्षन के सिलसिले में आए और उन्होंने सैनिको द्वारा अंधेरे में पढ़ी जाने वाली नएट राइटिंग या सोनोग्राफी लिपी के बारे में बताया। यह लिपी का आगस पर अक्षरों को उभार कर बनाई जाती थी और इसमें 12 बिंदू को 6-6 की 2 पंतियों को रखा जाता था पर इसमें विर जोग कर 64 अक्षर और चिन्ह बनाए। आयू में उनका निधन हो गया। उनकी मृत्यू के 16 वर्ष बाद सन 1860 में रोयल इंस्टिटूट फॉर ब्लाइंड यूथ ने इस लिपी को मान्यता दी। सन 1824 में यह लिपी दुनिया के लगभग सभी देशों में उपयोग में लाई जाती है। हमारे देश में भी ब्रे प्रकाश पैदा किया उसके लिए वे सदैव याद किये जाएंगे।